तो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मैं अंकित शर्मा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Physics Guru में, जहां पढ़ते हैं हम ग्रेजुएशन के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। और ये बीएससी फिजिक्स की क्लास है, जिसमें लास्ट क्लास में हमने आपसे डिस्कशन किया था वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स, और हमने बताया था हमें पांच डायोड्स पढ़नी है, जिनमें पहली डायोड है ZENER DIODE। बड़ी छोटी सी है, ज्यादा टॉपिक नहीं है, यहाँ तक ZENER DIODE आपकी खत्म हो गई, ज्यादा लिखना नहीं है, कुछ कहानी नहीं है। चलिए हम अपनी ZENER DIODE को बिना समय को गवाए हुए शुरू करते हैं। तो ZENER DIODE क्या है? इट इज आ, ध्यान से सुनना, पहले मैं आपको समझा दूं, लिखने की कहानी बाद में। देखो आपका पीएन जंक्शन था, ये रहा, ये बनता था, आपने पी ले लिया और एन ले लिया, ये आपका पीएन जंक्शन बन गया। तो आपने क्या किया, इसे हैवीली डोप्ड कर दिया। हैवीली डोप्ड, हैवीली डोप्ड का मतलब जितना आप पहले मिला रहे थे ना उससे ज्यादा मिला दिया, यानी कि हैवीली डोप्ड का मतलब मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स तो बढ़ गए, साथ में माइनॉरिटी भी बढ़ गए। मेजोरिटी तो बढ़े, साथ में माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स भी बढ़ते चले गए। और हम इसे किसमें यूज करते हैं भैया? इसे यूज करते हैं हम रिवर्स बायस में। किसमें? रिवर्स बायस में, समझना। तो ZENER DIODE को किसमें यूज करेंगे हम? रिवर्स बायस में। पी को एन से और एन को पी से यूज करेंगे। लेकिन समझना, आपको पता है रिवर्स बायस में करंट किसकी वजह से फ्लो करती है? करंट फ्लो करती है माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से। और इसमें हमने इतनी हैवीली डोप्ड की है कि माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की भी संख्या बढ़ गई है। तो इसमें माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की संख्या बढ़ गई है, तो इसलिए जैसे हम रिवर्स वोल्टेज बढ़ाते हैं तो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स भी ज्यादा फ्लो करते हैं, तो हमारी करंट भी बढ़ती है। ज्यादा तो नहीं बढ़ती, आपको पता है रिवर्स बायस करंट तो होती ही माइक्रो में है, तो ज्यादा हैवी करंट होगी नहीं, नहीं, इसलिए आप घबराओ मत। तो हम जैसे ही रिवर्स वोल्टेज बढ़ाएंगे तो रिवर्स करंट भी फ्लो करेगी। अब रिवर्स करंट हमारी फ्लो करेगी, कोई दिक्कत नहीं। हमने वोल्टेज बढ़ाया, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स बढ़ा, बढ़ गए और ज्यादा आपकी क्या होगी, करंट फ्लो करेगी। लेकिन अगर हम इस वोल्टेज को बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, तो क्या होगा, ब्रेक डाउन होगा। क्या होगा, ब्रेक डाउन। आपने पढ़ा तो है कि जब हम रिवर्स करंट को पढ़ा, बढ़ाते जाते हैं तो ब्रेक डाउन हो जाता है। कब पढ़ा था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। नहीं नलायको, इसी क्लास से पहले वाली क्लास में हमने ये पढ़ा था। तो हमने क्या किया, वोल्टेज बढ़ाया, ब्रेकडाउन हो गया। लेकिन पहले वाले सीन में क्या हो रहा था, ब्रेकडाउन होने पे हमारी जो डायोड थी वो खराब हो गई थी। लेकिन यहाँ पर खराब नहीं होगी। यहाँ पे खराब क्यों नहीं होगी? क्योंकि हैवीली डोप्ड है, बहुत सारे इसमें माइनॉरिटी मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स है, तो फूकने का कोई भी इसमें चांसेस नहीं है। हालांकि अगर आप एक अनलिमिटेड लिमिट तक वोल्टेज बढ़ा दोगे तो मैं भी उड़ जाऊंगा, ये तो फिर भी डायोड है, तो एक दायरे की बात है, ठीक। तो क्या होगा, ये उड़ती नहीं है। तो हमारे जो साइंटिस्ट थे जेनर उन्होंने सोचा था अपने दिमाग में, खोपड़ी में क्या सोचा था, उन्होंने सोचा था कि अगर मैं इसमें डोपिंग बढ़ा दूं तो क्या रिवर्स बायस में कुछ उड़ेगा या नहीं उड़ेगा। पहले उड़ रहा था किसकी वजह से, क्योंकि चार्ज कुछ बचा ही नहीं था, मेजोरिटी अपनी अपनी जगह पहुंच गए थे, माइनॉरिटी क्रॉस कर गए थे, तो कुछ बचा ही नहीं था और हम वोल्टेज बढ़ाते जा रहे थे तो हमारा बूम बोल गया था। तो अगर मैं इसमें डोपिंग बढ़ा दूं तो इसमें माइनॉरिटी बढ़ गई, मेजोरिटी बढ़ गई, क्या ये फूकेगी नहीं फूकेगी। तो उन्हें देख के लगा वाह मजा आ गया, तो एक नई इन्वेंशन होगी। तो उन्होंने हमारे सामने ये एक ZENER DIODE नाम की बीमारी पेश कर दी। तो अब यहाँ पे एक चीज और समझो, इसका सिंबल कैसा होता है। अगर मैं आपसे बताऊं ZENER DIODE का सिंबल, सिंबल बड़ा इजी है आपको। जो आपका पीएन जंक्शन था उसका सिंबल कैसा था बच्चा, उसका सिंबल ऐसा ही तो था पीएन जंक्शन का, यही तो था। अब आपको ZENER DIODE बनानी है तो आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे Z बना दो, ये बन गई ZENER DIODE। किसी किसी बुक में ऐसा ही दिया हुआ है और किसी किसी बुक में ये ऐसे गोले में बंद करके दिया हुआ है, तो इससे फर्क नहीं पड़ता। ये सिंबल है, आप चाहे तो बिना गोले के बना लो और चाहो तो गोले में बना लो। अब इसकी वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स भी होती है, तो आपको पता है वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स, तो इसमें भी आपको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, ठीक है। रट्टा मारने की क्यों जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स हमने अभी पढ़ाई है, कब, इससे जस्ट पहले वाली क्लास में। देखो ये वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता था, ये वी हो गया, ये आई हो गया। यहाँ पर मैं ग्राफ इसके लिए क्या खींचूंगा, ग्राफ खींचूंगा। तो कैसे बनेगा भैया, फॉरवर्ड बायस का तो आपको पता है, तो रिवर्स बायस का इसमें जो करंट चलती है ना, वे भैया क्या चलती है, ये जो लाइन चलती है करंट, जो आपकी करंट वाली एक्सिस है उसके पैरेलल चलती है, इसमें एब्रप्टली बढ़ती है, एकदम बढ़ता है इसमें, ठीक है। तो उसमें क्या था, जो हमने नॉर्मल बनाया था उसमें पैरेलल नहीं था, इसमें ये लाइनें आपस में क्या होंगी, पैरेलल। ये आपका क्या है, है ये वाला ब्रेकडाउन वोल्टेज। यहाँ पे ब्रेकडाउन वोल्टेज को क्या कहते थे, वी जेड, यानी कि ZENER वोल्टेज, समझ गए। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात थी नहीं। अब जो लिखा हुआ है एक बार उसे दो चार मिनट में उसे समझ लेते हैं। क्या ZENER DIODE क्या है, it is a heavily doped PN junction diode which works only in reverse bias. क्या यो एक हैवीली डोप्ड है पीएन जंक्शन डायोड जो केवल रिवर्स बायस में वर्क करती है। सर ये फॉरवर्ड बायस में वर्क क्यों नहीं करती? अरे यार जब जेनर ने बताई थी तो ये रिवर्स में लेके बताई थी। अगर आप इसे फॉरवर्ड में काम कराओगे तो कोई स्पेशल सिचुएशन थोड़ी रहेगी, फॉरवर्ड में तो जैसे काम करती है वैसी करती है। तो ये एक रिवर्स बायस की एक स्पेशल सिचुएशन है जिसमें आप पीएन जंक्शन को क्या करते हो, हैवीली डोप्ड कर देते हो।
तो ठीक, in ZENER diode the depletion layer is very thin. Sir एक बात तो बताओ, आप तो कहते थे कि रिवर्स बायस में डिप्लेशन रीजन बड़ा होता है, इसमें क्या है, इज वेरी थिन। तो ये थिन क्यों है? नलायको थिन इसलिए है क्योंकि हैवीली डोपिंग कर दी, बहुत सारे चार्ज कैरियर्स मिला देते हुए ठुस ठुस के ऐसे बैठे हैं तो उसमें कोई जगह ही नहीं बच रही। जब जगह नहीं बच रही तो डिप्लेशन लेयर क्या हो गया, थिन हो गया, काफी पतला हो गया। And breakdown occurs at lower voltage, और वे इतने बैठ, भरे हुए बैठे कि उन्हें हल्का सा भी छेड़ दोगे तो वे एकदम टक्कर मारेंगे, जिस वजह से इधर उधर भागेंगे और ज्यादा निकलेंगे। तो at lower voltage the forward and reverse characteristics of ZENER diode is almost parallel to the current axis. ये रही पैरेलल है ना, फॉरवर्ड और रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स। ठीक, चलो, the voltage at which reverse current increases abruptly is known as operating voltage of ZENER diode या जेनर वोल्टेज। यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, when the applied reverse voltage reaches the breakdown voltage VZ। Z का मतलब जेनर वोल्टेज ये रहा, या ऑपरेटिंग वोल्टेज पे पहुंच गया, किसके, ऑफ द ZENER DIODE के। There is large change in the current, वहां पर क्या होगा, बहुत ज्यादा करंट में क्या होगा, चेंज होगा, बिकॉज ऑफ हैवीली डोपिंग, बहुत हैवी डोपिंग की वजह से। But after the breakdown voltage a large change in the current can be produced, यानी कि ब्रेकडाउन वोल्टेज के बाद करंट में लार्ज, लार्ज चेंज पैदा किया जा सकता है। A typical application of a ZENER diode, कि ZENER DIODE का जो एप्लीकेशन है इसे किस चीज में यूज किया जाता है, एक तरीके से क्यों जरूरत पड़ी ZENER DIODE की, वो क्या है, इज अ वोल्टेज रेगुलेटर। इसका जो मेनली एप्लीकेशन है वो क्या है, इसे हम वोल्टेज रेगुलेटर की तरीके से यूज करते हैं। ठीक बच्चा, तो अब यहाँ पर हमारी ZENER DIODE खत्म हो गई है। आप एक बार पूरी ZENER DIODE का स्क्रीनशॉट लेकर नोट्स बना लो अच्छे से, ज्यादा लेंथ ही नहीं है। तो नेक्स्ट क्लास में जो हमें करना है वो करना है ZENER DIODE as voltage regulator. तो हमें ZENER DIODE को वोल्टेज रेगुलेटर की तरीके से करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम इसे पढ़ेंगे क्या, ZENER DIODE as voltage regulator. फिर इसके बाद क्या पढ़ेंगे, टनल डायोड। ठीक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड लक, जय हिंद, जय भारत, प्रणाम।